ये लोग देखिए दोस्तों स्कूल से आ चुके हैं और स्कूल से आने के बाद ये लोग अपना क्या लेकर के बैठे हैं ये देखिए। कल पंद्रह अगस्त है तो बस पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पे ये लोग अपना बना रहे हैं। देखिए फ्लैग और इधर इसका भी बन रहा है और ये देखिए कितना सुंदर से बना रहा है। और ये इसको बुक नहीं मिला तो ये लिखा हुआ बुक में ही, ये पेंसिल से लिखा हुआ है तो इसी में ये बना रहा है। और देखिए कितना अच्छा से ये झंडा भी बना दिया, एक इधर क्या ये पेड़ टाइप में बना दिया, ऊपर में बादल और दो बच्चे भी बना दिए हैं, वो भी सलाम करते हुए। ये देखिए कितना अच्छा ये बना रहा है, बच्चे अपने अनुसार बना रहे हैं। तो दोस्तों राधे राधे आप सभी को, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे, खुश होंगे और हम भी अच्छे हैं। तो और ये देखिए इसको स्कूल से ना टाइम में ये फ्लैग लगा के दिया था, तो उसको भी देख करके ये इसमें डालने लगा है यहाँ पे। और पूरा बेड पे देखिए फैला के रखा हुआ है कलर वगैरह पेंसिल सब। तो इन लोगों का तो इधर चलते रहेगा। और अभी शाम का टाइम हो गया है, थोड़ा सा बस बच्चों के साथ बैठ गए थे, उन लोगों को देख रहे थे कि कैसे क्या बना रहा है। बस अभी साढ़े छः बज गया है, शाम देने का टाइम हो गया, तो दीपक जला देते हैं पहले, शाम दे देते हैं अच्छे से, उसके बाद फिर लगते हैं अपने कामों में। और शाम को ना संध्याबाती करना बहुत ही ज़रूरी होता है, ज़रूर से हमें अपने घर में दीपक वगैरह जलाना चाहिए। नहीं दीपक भी तो अगरबत्ती सब भी जला देने से अच्छा रहता है घर में। तो बस हमारा संध्या तो हो गया है और अब चलते हैं नाश्ता बनाने, क्योंकि नाश्ता भी ना कुछ भी नहीं बना था, चाय पी लिए हैं, बच्चों को भी ना भूख लग रहा है तो कुछ खाने के लिए मांग रहे थे। थोड़ा सा टाइम हो गया, बस बैठ के ऐसे बातें कर रहे थे। तो चलिए अभी बनाते हैं। और ये भी देखिए अभी आई है कॉलेज से, अभी एकदम टाइम साढ़े छः बज ही गया है, साढ़े छः से पाँच मिनट ऊपर हो गया होगा और अभी आई है जस्ट। और यहाँ पे ना शुक्रवार को वरलक्ष्मी पूजा है तो बहुत ज़्यादा मार्केट सब में ना भीड़ होता है, भीड़ के कारण बस जल्दी नहीं आ रहा था तो इसलिए इसको लेट हो गया आने में। तो नाश्ते में चूड़ा फ्राई कर देंगे और हमारे घर में सबको पसंद भी है चूड़ा फ्राई, तो थोड़ा सा इसको फ्राई कर देते हैं तो सब लोग अपना आराम से खा लेंगे, फिर उसके बाद में खाना बनाएंगे। और ये चूड़ा में ना थोड़ा सा धान वाला कुछ कुछ था दो चार, तो उसको निकाल दिए है अच्छे से। और कढ़ाई में देखिए तेल किया हुआ ही है, दोपहर में ये पापड़ तले थे, कल का ही वीडियो है ये। तो पापड़ जो तले थे तो इसमें रखा हुआ था तेल, तो इसी में थोड़ा सा चिप्स छाँक देते हैं पहले और उसके बाद फिर चूड़ा फ्राई करेंगे, तेल को निकाल लेंगे। और ये वाला जो चिप्स है ना ये बहुत ही कम हीट में अच्छे से पकता है, अगर ज़्यादा हीट हो जाएगा तो फिर ये बड़ा होता ही नहीं है, जितना सा का उतना सा ही रह जाता है ये। और एकदम कम आंच में इसको फ्राई करने से ये अच्छा सा उतने का ये डबल ट्रिपल हो जाता है। तो ये देखिए ये सब चिप्स को छाँक लेते हैं पहले। और चूड़ा फ्राई हमारे यहाँ ना बहुत ही पसंद किया जाता है, सभी को पसंद है। और इसको आप बहुत तरह से बना सकते हैं, इसमें कुछ आलू वगैरह प्याज वगैरह भी डाल के बना सकते हैं, ऐसे सूखा भी बना सकते हैं। बना के इसको रख दे डब्बे में, आराम से महीने दो महीने भी खा सकते हैं, तो एकदम अच्छा बना रहता है ये।
तो सारा चिप्स को फ्राई करके उसके बाद फिर चूड़ा भूनेंगे और ये एक्स्ट्रा तेल जो बचेगा ना इसको निकाल लेंगे, क्योंकि इतना तेल तो हमको नहीं चाहिए। तो ये हमारा सारा चिप्स फ्राई हो चुका है। तब ये जो एक्स्ट्रा तेल है इसको निकाल लेते हैं एक कटोरी में। और ये ना तो बहुत ज़्यादा गर्म है अभी, तो बस इसी चम्मच से ही निकाल लेते हैं और बड़े आराम से ऐसे निकल जाता है। और ये चूड़ा को दो बैच में भून कर तैयार कर लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा है थोड़ा सा, तो एक बैच में अगर भूनेंगे तो अच्छे से नहीं भुनाएगा। और थोड़ा सा तेल रख दिए थे कढ़ाई में, क्योंकि तेल में फ्राई करने से ना अच्छा भुनाता है, एकदम हल्का सा क्रिस्प सा होता है ये चूड़ा। तो इसको देखिए दो बैच में करके भून कर तैयार कर लेते हैं और एकदम अभी हल्का हो गया है। तो ये देखिए हमारा पहला बैच भून कर तैयार हो गया। बस इसी तरह सारा भून लेते हैं। इसमें भी थोड़ा सा ना तेल डाल देते हैं, तो इसको भी भून कर तैयार करेंगे। और इसके बाद ना इसमें थोड़ा सा मूंगफली वगैरह डाल के कुछ भी आप अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। ऐसे चाहे तो आलू प्याज वगैरह सब भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी तो हम प्याज लहसुन का यूज़ नहीं ही कर रहे हैं। पूरा सावन तो बीत गया, प्याज लहसुन का यूज़ नहीं ही किए, तो अब एक सप्ते के लिए क्या खाना, अब तो एक सप्ताह भी नहीं है, चार पाँच दिन अब बचा हुआ है। ये तेल हमारा इसमें डाल दिए, गर्म हो गया, थोड़ा सा मूंगफली डाल दिए और एक लाल मिर्च तोड़कर डाल दिए, थोड़ा सा हल्दी डाल दिए कलर के लिए। और तेल में ही हल्दी डालने से ना अच्छा रहता है, हल्दी अच्छे से पक जाता है, नहीं तो हल्दी का कच्चापन आने लगता है। ये देखिए सब कुछ डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं और गैस कर देंगे अब बंद, क्योंकि सब कुछ तो भुना हुआ ही है, ज़्यादा गर्म करेंगे तो फिर ये जल जाएगा। और नमक डाल देते हैं थोड़ा सा अपने स्वाद के अनुसार, इसको मिक्स कर लेंगे। हमारा पोहा बनकर तैयार हो चुका है, पोहा नहीं चूड़ा फ्राई। और इसमें मिक्सचर वगैरह मिला करके खा सकते हैं। हमारा मिक्सचर तो ख़त्म हो गया, मिक्सचर आने के बाद हमारे घर में रहता ही नहीं है, बस एक सप्ताह दस दिन में सारा मिक्सचर ख़त्म हो जाता है। ये देखिए हमारा चूड़ा फ्राई हो गया, थोड़ा सा चिप्स रख दिए हैं इसके ऊपर से, पापड़ वगैरह भी तल के दे सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा लगता है। शाम का नाश्ता आप इसको सफ़र में भी लेके जा सकते हैं। हम लोग ट्रेन में जाते हैं ना कभी भी, तो ये ज़रूर से बुनकर ले जाते हैं। तो ये लोग देखिए अपना इंतज़ार कर रहे थे यहाँ पे बैठ कर के, तो बस इन लोगों को दे दिया है नाश्ता, अब सब लोग अपना खाएंगे। और इधर देखिए पूरा अभी हल्का हल्का सा अंधेरा हो गया है, सात बज गया होगा ये करते करते। तो ये लोग अपना खाएंगे और इधर चल रहा है टीवी, और मेरा इधर दीपक भी देखिए जल ही रहा है। और इसके बाद चलिए बनाते हैं खाना, क्योंकि नाश्ता तो वो खाने से होगा नहीं, खाना तो बनाना ही पड़ेगा, सुबह हो या शाम, रात, दोपहर, कभी भी खाना तो हमारा ज़रूरी ही है। ये देखिए सब्ज़ी लेकर के ये आए थे, अभी शाम को ही लेकर के आए थे, उतना आप लोगों को नहीं दिखाए। ये बीन्स था तो बीन्स का भुजिया बना लिए हैं, ज़्यादा बनाते हुए नहीं दिखाए। बीन्स का भुजिया बन गया है और ये रोटी बना लिए हैं। और आज तवे पे देखिए रोटी बना रहे हैं। पिछले वीडियो में कुछ दो तीन दिन पहले का वीडियो में प्रियंका सिस्टर बोल रही थी कि आप कढ़ाई में ही बनाते हो, तवे में नहीं बनाते हो। तो हमको आदत है कढ़ाई में बनाने का, तो इसलिए कढ़ाई में अच्छे से बन जाता है। और ये तवा ना हमारा थोड़ा सा पतला है तो जलने लगता है इसमें रोटी।
फिर भी बन ही जाता है। अभी कढ़ाई में भुजिया बना था ना तो इसलिए तवे पर ही रोटी बना लेते हैं। और रोटी बनाने के बाद अब बस साफ़ सफ़ाई करने का ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि स्टोव देखिए कैसे पूरा आटा आटा हो गया है तो इसको ना स्टैंड वगैरह निकाल के धो के रख देते हैं। तब ये सुबह के लिए हमारा किचन एकदम तैयार रहेगा। सुबह में बस अपना उठो और काम करो। तो रात में ना ऐसे साफ़ सफ़ाई कर देने से अच्छा रहता है। और खाना तो सबको उधर दे दिए थे तो बस वही बीन्स का भुजिया रोटी थाली लगाकर आप लोगों को नहीं दिखाए। जल्दबाजी में वो लोग मांगने लगे तो बस दे दिए उन लोगों को खाने के लिए। और इधर हम स्टोव साफ़ करने के लिए आ गए तो थाली लगाकर आप लोगों को नहीं दिखा पाए। तो खाने में बस बीन्स का भुजिया रोटी था, खीरा लेकर के आए थे, वो सलाद था। और थोड़ा सा दिन का दाल बचा हुआ है तो दाल तो कोई नहीं खाएँगे, वो हम ही खाएँगे बाद में। तो चलिए तो साफ़ सफ़ाई होते रहेगा और वीडियो भी ज़्यादा लंबा हो जाता है तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और थोड़ी सी भी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर से करिएगा। मिलते हैं, बाय बाय, राधे राधे।